पहले पावर कट बहुत लगते थे, बिजली अब 24 घंटे आती है, बिजली मुफ्त कर दी, बहुत सारे काम की हैं। और ये मैंनी कहरा, मेरा सबसे निवेदन है, आप फोन करके अपने यार, दोस्तों, रिष्टेदारों से, दिली में फोन करके पूछो, कि भही आप लोग केजरी वालने कुछ काम किया, अगर कोई कहे कि केजरी वालने काम नहीं किया, तो उत्राखंड में भी मेरे को वोट मत है, जो इतना बड़ा स्टेटमेंट कर दे कि हमारे दूसरे राज्ये में फोन करके पूछ लो, कि आज कॉंग्रेस ये बात कह सकती है, कि पंजाब में और राजस्थान में फोन करके पूछ लो, कि काम किया क्या, हम कह रहे हैं कि दिली में फोन करके पूछ लो, तो ये चु मैं क्या रहा हूं खतम हो सकता है तो सबसे पहले में आपको संक्षियेप में आम आदमी पार्टी का एजेंडा क्या है वो आपके सामने रखूंगा उसके बाद दूसरी बाते टेन पॉइंट एजेंडा मैं आपके समख्षा रख रहा हूं यह आप कह सकते हो कि हमारा मैनिफेस्टो का सारांश है डिटेंड मैनिफेस्टो करनल साब वगयरा एक दो दिन बात रिलीज करेंगे लेकिन मैं सारांश में एजेंडा आम आदमी पार्टी का उत्राखंड चुनाव में और आने वाले 5 साल के लिए आम आदमी पार्टी का में एजंडा, 10-point agenda है, सबसे पहला हम भरष्टाचार खतम करेंगे और केवल आम आदमी पार्टी कर सकती है, दूसरी पार्टी है नहीं कर सकती है, उनको करना भी नहीं आता और उनकी नियत भी खराब है, आम आदमी पार्टी वालों की नियत साफ है, हमने करके दिखाया है, दिल लोगों को दर-दर की ठोकरे खानी बढ़ती थी, सरकारी दफ्तरों में जाते थे काम कराने के लिए, अब ऐसा नहीं है, अब घर बैठे सारे काम होते हैं, लोगों के काम घर में किये जाते हैं, बड़े लेवल का भरष्टाचार था, वो खतम किया हमने, जीरो टॉल्रेंस है करप्षिन के अब तक ही, आज सबसे बड़ा नासूर उत्राखंड में भैष्टाचार है, चाहे वो बीजेपी की कॉंग्रेस हो, सब नेताओने मिलके उत्राखंड को लोटा है, ब्रष्टाचार को खतम करेंगे, बिजली दूसरा मुद्दा है, हमने दिल्ली में बिजल ठीक की, 24 घंटे बिजली की, पहले खूब पावर कट लगते थे, उत्राखंड में भी हम बिजली ठीक करेंगे, यहां भी बहुत पावर कट लगते हैं, हालां कि उत्राखंड बिजली बनाने वाला प्रदेश है, दिल्ली में बिजली बनती नहीं है, बाहर से खरीते हैं, दिल्य में पिछले कुछ वर्षों में हमने दस लाख बच्चों के लिए रोजगार मुहिया कराए हैं हमें करना भी आता है और हमारी नियत भी है आज सबसे बड़ा समस्या उत्राखंड के अंदर बेरोजगारी की है एक है सरकारी नौकरियां जिसमें बहुत जादा प्रश् उस्तिदार होने चाहिए या पैसे होने चाहिए रिश्वत देने के लिए इसे खतम करेंगे हर उत्राखंड के बच्चे को हर सरकारी नौकरी के उपर उसको बराबर का अफसर मिलेगा बिना रिश्वत के और बिना सिफारिश के नौकरियां मिलेगी और प्राइवेट सेक् महिलाओं के लिए हर महिला को 1000-1000 रुपे 18 साल से उपर की हर महिला को उसकी जरूरतों के लिए महंगाई बहुत बढ़ गई है 1000-1000 रुपे हर महिला के एकाउंट में हर महिने डाला जाएगा स्कूल, शिक्षा आज पूरी देश क्या पूरी दुनिया मानती है कि दिल्ले के अंदर शिक्षा करांती हुई है सरकारी स्कूलों को शांदार कर दिया अब गरीबों के और अमीरों के बच्चों को एक जैसे शिक्षा मिलती है एक ही डेस्क पे अफसर के बच्चे जज के बच्चे और एक रिक्षे वाले के बच्चे एक ही साथ वेट के पढ़ दे हैं उत्राखंड के अंदर आज सरकारी स्कूलों का बहुत बुरा हाल है बहुत खंडर बने बड़े हैं सरकारी स्कूल गरीबों के बच्चे को शिक्षा नहीं मिल रही है गरीबों के बच्चे गरीब रह जाते हैं तो उनके यहां पे उत्राखंड में भी स्कूल अच्छे करेंगे हमें करने आते हैं और हमें ही करने आते हैं और किसी पार्टी को नहीं करने आते हैं अगर किसी को जो भी चाहते हैं उत्राखंड के स्कूल अच्छे हो, केवल और केवल आमादमी बाटी को करने आते हैं, बाकि किसी को नहीं करने आते हैं, उनकी नियत भी खराब है, तो जैसे दिल्ली में स्कूल अच्छे करें, वैसे यहां भी करेंगे और शिक्षा सब के लिए मुफ्त होगी, जिसके पास पैसा नहीं है, और इस देश में पैदा हो गया, उसको अच्छी शिक्षा का अधिकार है, और वो अधिकार आमादमी बाटी देगी, अस्पताल, दिल्ली के कोने कोने में, गली गली में हमने महला क्लिनिक खोले हैं, आज उत्राखंड में, इतने सालों के बाद भी, पहाड को दूर दूर तक चलना पड़ता है, अस्पताल ले जाने के लिए, ये सिस्टम खतम होगा, हर गाओं के अंदर केवल और केवल महला क्लिनिक का मॉडल है, जो कि गाओं गाओं के अंदर इंप्लिमेंट किया जा सकता है, जिसके जरीए फ्री इलाज सब का मुहया कराया जा है, अगर दिल्ली के दो करोड लोगों में कोई बिमार हो जाए, अगर उसे बुखार हो और क्रोसिन चाहिए, वो भी फ्री है, और अगर उसे कैंसर हो जाए या कोई ट्रांस्प्लन्ट कराना हो, वो भी फ्री है, दो करोड लोगों का हर व्यक्ति का पूरा इलाज मुफ्त हमने सुनिश्चित किया है उत्रा खंडवासियों का भी हर व्यक्ति का इलाज, मुफ्त इलाज सुनिश्चित करेंगे और अच्छा इलाज मुफ्त का मतलब यह नहीं खराब होगा सडके ठीक करेंगे आज जगे जगे सडके तूटी पड़ी है और सडकों के अंदर इतना भृष्टा चार है मैं देखता हूं सोशल मीडिया के अंदर लोग गाउं गाउं के अंदर यह सडक दस दिन पहले बने जी और आज तूट गई क्यों तूट गई उस ठेकेदार ने कौन से मंतरी को पैसे दिए किस हमेले को पैसे दिए किस सफसर को पैसे दिए सडके बनतिया तूट क्यों जाती है यह बंद करेंगे सडके बनवाएंगे भी और सडकों की गारंटी सुनिश्चित करेंगे हमने गारंटी दी थी तीर ख्यात्रा की हर उत्राकंड वासी को अयुद्या जी के दर्शन करवाएंगे जो हमारे दूसरे लोग हैं उनको मुस्लिम धरम के लोग हैं उनको अजमेर शरीफ के हम दर्शन कराएंगे दिल्ली के अंदर हमारी मुख्यमंत्री तीर थ्यात्रा योजना है जिसके तहत बहुत सारे लोग अभी तक लगबग चालिस हजार लोग अलग-अलग स्थानों के तीर थ्यात्रा करके आ चुके हैं जब वो वापस लौटते हैं उनके चेहरे के खुशी आप लोगों को देखनी चाहिए इतने खुश होते हैं हमने कहा कि हम उत्राखंड को हिंदूओं की अंतराश्ट्रे अध्यात्मिक राजधानी बनाएंगे इससे पूरे दुनिया के अंदर बहुत सारे लोग यहाँ पे टूरिजम जो है वो बहुत बड़े स्थरके उपर बढ़ेगा और इससे हमें उमीद है कि हजारों बच्चों को रोजगार मिलेगा हमारे जो रिटाइड सैनिक हैं उन रिटाइड सैनिकों को 34 साल की उमर में फौर्ज से रिटाइर हो जाते हैं और उसके आद फिर वो कभी से कोई से क्योरिटी एजनसी में नौकरी ढूंड रहा है कोई कही नौकरी ढूंड रहा है क्यों भई 17 साल जब वो फौर्ज में रहते हैं उनको इतना एक्सपीरियंस होता है मैं करणल साब से डिसकस कर रहा था उनको मेडिकल का भी एक्सपीरियंस होता है इंजीनियरिंग का भी एक्सपीरियंस होता है उनको तरह-तरह-बू वह फौज से नकलने के बाद देश के प्रतिलायल होते हैं, अनुशासित होते हैं, डिसेप्लिन्ड होते हैं, मेहंती होते हैं, इतना बड़ा रेसोर्स देश का खराब होता है, तो हमने तैकिया है उन लोगों को सरकारी नौकरी सबको जो भी रिटायर होके आते हैं उत्राखंड वासे उटारि लोकरी दी जाएगी और ये सरकार उन पर हैसान नहीं कर रही है हमें लगता है ये सरकार का बोहत बड़ा acid है जो खराब होरा है उनको उत्राखंड के नव निर्मान में इस्तिमाल करेंगे और दिल्ली में जैसे हमने किया दिल्ली में हम दिल्ली के रहने वाला कोई भी सैनिक अगर बॉर्डर पे शहीद होता है या दिल्ली पुलिस का कोई भी जवान अगर शहीद होता है उसको एक करोड रुपे की समान राशी दी जाती है उत्राखंड का भी रहने वाला कोई भी सैनिक अगर शहीद होता है तो उनको भी हम फौजी या पुलिस वाला उपरेशन में शहीद होता है तो उनको भी हम एक एक करोड की वो देंगे एक मेर से रह गया था तीर थेत्रा में मैंने आयुध्या बोला मैंने अजमेश शरी बोला हमारे सिख धरम के लोगों के लिए दिली में भी हमने किया करतारपुर साहब भी हम उनको दर्शन कराने ले जाएंगे और रिटायर्ड सैनिक जब मैं बोल रहा हूं इसमें पैरा मिलिटरी फोर्सेज भी आती हैं इसमें उतराखंड पुलीस के जवान भ बताए हैं इसके लावा भी और बहुत सारे हैं जो कि करनल साब आप लोगों के उतराखंड के जो भी इशूज हैं करनल साब आपको डिटेल्ड मैनिफेस्टो जब जारी करेंगे तो बताएंगे ये सारी चीजें मिलाके हम शिक्षा फ्री करेंगे आज एक आदमी अगर अ साल दिल्ली में आपको जानके ताजब होगा धाई लाख बच्चों ने अपने प्राइवेट स्कूल से नाम कटा के सरकारी स्कूल में भरती कराया और बड़े बड़े अमीरों के बच्चों ने प्राइवेट स्कूल से नाम कटा के सरकारी स्कूल में भरती कराया धाई ला परिवार को हर साल दो लाख रुपए का फाइदा होगा कम से कम इसे जादा ही होगा दो लाख रुपए का फाइदा तो पांच साल में हर परिवार को कम से कम सीधे तोर पे तो बड़ी कबर आपको बता रहे हैं आम आदमी पार्टी सेयोज़ा अर्विंद केजरीवाल लगातार मिशन उत्राखंड पर हैं साथी उन्होंने कहा कि अभी उत्राखंड में बिना रिश्वत के नौकरी नहीं मिलती है हमारी सरकार आने पर युवाओं को नौकरियां दी जाएगी उत्राखंड में ब्रष्टाचार खत्म करने की बात भी कहते हुए अर्विंद के जिवाल नजर आए साथ ही उन्होंने कहा कि आम आद्मी पार्टी की नियत साफ है आम आद्मी पार्टी से उज़ा करविंद के जिवाल मिशन उत्राखंड पर हैं तेरा दूमे प्रेस कांफरेंस को संबोधित उन्होंने किया उत्राखंड की जनता के सामने दस सूत्रिय एजन्डा उन्होंने रखा खबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट झाल